हेलो गाइस, मैं लता वर्मा। आज मैं बहुत ही खूबसूरत plant baby टेयर के बारे में कुछ केयर टिप्स बताऊंगी। तो ये है बेबी टेयर का plant और ये देखिए इसकी लिप्स कितनी सुंदर लगती है, छोटे छोटे गोल गोल, और बहुत ही ये घना हो जाता है। कुछ ही दिनों में पूरा पॉट भर जाता है। छोटी सी कटिंग इसकी आप अगर लेके लगाएंगे ना, कुछ ही दिनों में इसकी रूटिंग भी हो जाएगी और बहुत जल्दी वो पॉट को कवर कर लेता है। तो आज मैं इसकी कटिंग करूँगी। ये बहुत ही बुशी हो गया है, देख सकते हैं आप लोग, एक छोटे से कंटेनर में लगा हुआ है। और ये देखिए मैं इसकी कटिंग कर रही हूँ और इसे कुछ अच्छे से शेप में काटोगे तो बहुत ही सुंदर लगेगा, क्योंकि इसकी ब्रांचेस इधर उधर निकल गई हैं, तो कटिंग करने से देखने में भी बहुत सुंदर लगता है। ये देखिए, और, और इसकी केयर की बात की जाए तो सबसे पहले आती है, इसे शेडी एरिया पसंद है और इसे छाया वाली जगह में रखिए। अगर गर्मी के दिन में आप इसको बचाना चाहते हैं तो शेडी एरिया में रखिए। बहुत ज़्यादा धूप इसे पसंद नहीं है, पत्तियां पीली पड़ जाती हैं। ये देखिए, और अभी रेनी सीजन में भी ज़्यादा इसमें पानी नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि ओवर वाटरिंग से ये plant गलने का डर रहता है। ये देखिए, और इसमें मिट्टी वेल ड्रेन ही ले, पानी निकलता रहे, रुके ना, नहीं तो फिर plant गलने का डर रहता है। ये देखिए, और बहुत ज़्यादा इसमें केयर करने की ज़रूरत नहीं रहती है। ये plant वैसे भी बहुत इजीली ग्रो कर लेता है। छोटे से छोटे कटिंग भी इसकी लग जाती है बहुत ही आसानी से। आप छोटे से छोटे पार्ट में भी लगाओगे ना, बहुत सुंदर लगेगा। जैसे कि आप छोटे से कप में लगा सकते हैं वेस्ट, और छोटी छोटी मटकियों में लगा सकते हैं, बहुत सुंदर लगता है। आप इसे हैंगिंग पॉट में भी लगा सकते हैं, हैंगिंग बास्केट में, उसमें तो और बहुत ही सुंदर लगता है, क्योंकि पूरा पॉट कवर किया रहता है ये, तो देखने में भी बहुत अच्छा लगता है। मैं भी अभी इसे हैंगिंग बास्केट में लगाऊंगी, जो छोटे छोटे कटिंग इसके निकलेंगे उसको। और एक बार अगर इसे आप अपने गार्डन में ले आए तो फिर सालों साल चलता रहता है। ये देखिए कटिंग मैं इधर पूरा इसको कर दी। और ये देखिए यहाँ पर एक छोटे से और कंटेनर में मैं लगाई थी, ये भी बहुत खूबसूरत लग रहा है। और ये बहुत सुंदर plant है, बेबी टेयर plant. आप अपने गार्डन में ज़रूर ऐड कीजिएगा। ये देखिए, तो फ्रेंड्स आप लोग भी ऐसा छोटे-छोटे कंटेनर में लगा सकते हैं, जो दिखने में काफ़ी खूबसूरत लगता है। और फ्रेंड्स अगर मेरी वीडियो आप सबको अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए और अच्छे-अच्छे कमेंट भी कीजिए, ताकि हम मोटिवेट होते रहें और अच्छी और अच्छे से अच्छी वीडियो लाने की कोशिश करेंगे। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना।